नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास पांडे और आप सभी को imperial art में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये है कोरल ड्रॉ के VISITING CARD NO: 9 का क्लास और आज के क्लास में हम visiting card बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। इस थंबनेल को सेलेक्ट कर साइड कर लेंगे, टूल बार में जाएंगे, रेक्टेंगल टूल लेंगे और एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। अब दोस्तों प्रॉपर्टी टूल बार में जाकर यहाँ पे इसके लेंथ को 3.5 इंचेस में हमें ले लेना है और विड्थ को 2 इंचेस में लेकर इसे लॉक कर देंगे। ये देखिए एग्जैक्ट हमारा visiting card का जो साइज है वो हमें मिल गया है। अब 2 पॉइंट लाइन से लाइन को ड्रॉ करना है कुछ इस प्रकार से। ये देखिए ये लाइन हमने ड्रॉ कर लिया है। अब इस लाइन को सेलेक्ट रखते हुए ये देखिए सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए यहाँ तक लाएंगे और राइट क्लिक कर देंगे, एक डुप्लीकेट हो जाएगा। ये देखिए डुप्लीकेट हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल को लेना है और इसे फिल करेंगे। यहाँ पे डार्क ग्रे कलर जो है सी एम वाई के का, उसे हमें यहाँ पे फिल करना है। इसे फिल कर लेंगे। अब इस जगह पे भी स्मार्ट फिल टूल से फिल करेंगे और यहाँ पे लाइट ग्रे कलर CMYK का है उसे हम यहाँ पे फिल कर लेंगे। ये फिल कर लिया है दोस्तों हमने, इसे सेलेक्ट करेंगे और आउटलाइन को नन कर देंगे। अब इस रेक्टेंगल को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे CMYK का वाइट कलर है उसे हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। अब दोस्तों ये वाइट कलर से फिल हो गया है। अब हमें टूल बार में जाना है, रेक्टेंगल टूल लेंगे, इसे लेना है दोस्तों और एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे कुछ इस प्रकार से और इसे यहाँ पे सेट करेंगे दोस्तों। इसके विड्थ को हम 0.300 इंच में ले लेते हैं, ये देखिए, और इसके लेंथ को हम ड्रैग कर थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। ये ठीक है, ये परफेक्ट लग रहा है दोस्तों। अब हमें इसे सेलेक्ट रखना है। विंडो में जाएंगे, डॉकर्स में जाएंगे और ट्रांसफॉर्म को सेलेक्ट करेंगे, ये देखिए। और यहाँ पे अब हमें ऑप्शन मिल जाते हैं पोजीशन का, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस। तो वाई एक्सेस में हमें माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर इंचेस लेना है, कॉपी 3 रहेगा दोस्तों।
और अप्लाई कर देंगे। तो ये हमें तीन जो है रेक्टेंगल हमें दे देगा और डिस्टेंस सेम डिस्टेंस मेंटेन भी रहेगा। ये देखिए 0.4 माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर इंचेस हमने लिया था और वो डिस्टेंस यहाँ पे मेंटेन है। वाई एक्सेस में इसे हमने ग्रुप कर लिया है। अब दोस्तों इसे शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए थोड़ा सा ऊपर की ओर लेंगे, ये ठीक है। इसे अनग्रुप कर लेंगे, ठीक है। अब स्मार्ट फिल टूल में जाना है और इसे फिल करेंगे और इसे सियान कलर से यहाँ पे फिल कर लेना है। यहाँ भी इसे फिल करेंगे और सियान कलर से फिल करेंगे। यहाँ भी इसे स्मार्ट फिल टूल से फिल कर सियान कलर को फिल कर लेना है। ये ठीक है, ये हो गया है। अब यहाँ पे गाइडलाइन का यूज़ करना है दोस्तों। ये गाइडलाइन को यहाँ पे लाएंगे, वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल को लेंगे, ये पोर्शन को हमें डिलीट कर देना है। ये देखिए यहाँ से इस पोर्शन को डिलीट कर देंगे। ये देखिए ये सभी पोर्शन को हमें डिलीट कर देना है। ये डिलीट हो गया है दोस्तों। अब इस लाइन को ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये लाइन दिख रहा है दोस्तों, इसे सेलेक्ट करना है। लाइन को, लाइन को हम सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, break curve apart, control plus K भी आप यूज़ कर सकते हैं। इससे ये ब्रेक हो गया है। अब हम इस लाइन को लेंगे और इसे बाहर की ओर निकाल देंगे। ये देखिए इसे हम बाहर निकाल कर डिलीट कर देते हैं। ये डिलीट हो गया है। सेम प्रोसेस हमें नीचे में भी करना है दोस्तों, नीचे के लाइनों में भी। तो यहाँ भी इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, ब्रेक कर्व अपार्ट कर देंगे और हमारे जो ऊपर के जो लाइन है उसे हमें हटाना है। इसे भी ब्रेक कर्व अपार्ट कर देंगे या शॉर्टकट की का यूज़ करें, कंट्रोल प्लस के। यहाँ भी राइट क्लिक करेंगे और ये break curve apart control plus की का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे इसे हम डिलीट कर देंगे।
ये वाले लाइन को भी हम लेंगे और इसे भी हम डिलीट कर देंगे। यहाँ भी इस लाइन को लेंगे और ये देखिए अंडू कर लेते हैं और फिर से ट्राई करते हैं एक बार। ये देखिए यहाँ पे इस लाइन को हमें लेना है और डिलीट कर देंगे। ये दोस्तों शेप रेडी है, इसे सेलेक्ट करेंगे, ये अनग्रुप कर देना है। अब दोस्तों इस लाइन को हमें सेलेक्ट करना है, आउटलाइन पेन में जाएंगे, behind fill scale with object को टिक करना है और यहाँ आई ड्रॉपर टूल से सियान कलर को पिक कर लेंगे और ओके कर देंगे। लाइन में कलर आ गया है दोस्तों। अब दूसरे लाइन को हम लेंगे, आउटलाइन पेन में जाएंगे, behind fill scale with object को टिक कर लेना है, यहाँ पे कलर पिक कर लेंगे सियान कलर और ओके कर देंगे। तीसरे लाइन को भी हमें सेलेक्ट कर लेना है, आउटलाइन पेन में जाएंगे, behind fill scale with object और कलर को जो है सियान कलर को पिक कर लेना है और ओके कर लेंगे। फोर्थ लाइन को भी हमें सेम इसी प्रोसेस से करेंगे, आउटलाइन पेन में जाएंगे, ये देखिए यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कलर पिक कर लेंगे, behind fill scale with object को टिक करेंगे और ओके कर देंगे। लाइन में कलर आ गया है दोस्तों। इस गाइडलाइन को डिलीट कर देंगे, इस शेप को सेलेक्ट करेंगे और ग्रुप कर देंगे। टेक्स्ट जो है दोस्तों मैंने पहले से लिख के रखा है ताकि कोई टाइम वेस्ट ना हो और हम इस डिज़ाइन को जल्दी से बना लें। मैं इसका CDR आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ये देखिए दोस्तों, इसे यहाँ पे अच्छे से सेट करना है, यहाँ पे इसे अच्छे से सेट करें, ये ठीक है। इसे अनग्रुप कर लेंगे और ये वाले को थोड़ा सा आगे की ओर हम लेंगे कि देखिए थोड़ा सा आगे की ओर यहाँ तक ले लेते हैं। ये देखिए इसे भी हम थोड़ा सा और आगे ले लेंगे, यहाँ पे सेट कर लेंगे, ये ठीक है। दोस्तों इस नीचे वाले लाइन को भी हमें सेलेक्ट करना है और इसे थोड़ा सा आगे की ओर हमें प्लेस करना है यहाँ पे। ये देखिए इसे अच्छे से यहाँ पे सेट कर लें, ये अच्छे से सेट हो गया है। थोड़ा सा और आगे कर लेंगे, ये ठीक है।
इसे सेलेक्ट करते हैं, ग्रुप करेंगे। अब दोस्तों इस लोगो को हमें यहाँ पे प्लेस करना है। अपने आप शिफ्ट पेज अप कर लेंगे। अपने कंपनी के आप लोगो को यहाँ पे प्लेस करें। ये देखिए, इसे सेलेक्ट करेंगे, ग्रुप कर लेंगे। तो दोस्तों ये visiting card रेडी हो गया है। दोस्तों ये था आज का क्लास और दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए comment section में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए visiting card के साथ। Thanks for watching.